आज जो चैप्टर हम पढ़ने जा रहे हैं अभी, वो चैप्टर प्रोसेस से संबंधित है। हमने ये देखा था कि जब भी कोर्ट को कोई रिक्वायरमेंट पड़ती है तो कोर्ट में issue processes may be of two types. One is summon, second is warrant, and any other processes may be like notice, like oral order. ये बातें हो सकती हैं। प्रोसेस मतलब आदेश, एक इस तरह का आदेश, भाई ये आपको करना है, कोई काम करने के लिए हो सकता है या कोई काम नहीं करने के लिए हो सकता है, इस तरह के ऑर्डर्स होते हैं। अब इन प्रोसेसेस के नेम देखें तो उन प्रोसेसेस में एक नाम आप सब लोगों ने सुना है, समन्स। समन का एक फॉर्मेट है, पीछे दिया हुआ है फॉर्मेट्स में कि समन कैसे जारी होते हैं, क्या उसका प्रारूप है। प्रारूप इतना इम्पोर्टेंट नहीं है, उसका जो फॉर्मेट है it is not so important, आपसे कभी फॉर्मेट लिखवाने नहीं आता है, लेकिन हाँ मेंस के टाइम पे इसको देख लेंगे। अभी यहाँ जो क्वेश्चन आएगा ऑब्जेक्टिव आएगा। समन को बोलते हैं बुलावा। क्या बोलते हैं? कोर्ट का एक बुलावा है। और एक होता वारंट। वारंट जब होता है तो वो किसी और को ऑर्डर दिया जाता है कि इस व्यक्ति से ये कराओ, इस व्यक्ति से ये काम कराओ। जैसे मान लो अरेस्ट वारंट निकला हुआ है किसी का, तो उसका मतलब ये है कि उनको अरेस्ट करके यहां लाओ, या बेलेबल वारंट है तो उसका मतलब है कि ये वारंट लेकर जाओ और उनको ये कहकर आना कि फला तारीख को कोर्ट में आ जाना, एक डेट बता के आए, इस तारीख को कोर्ट में पहुंच जाना और अपने आप ही वहीं जमानत दे आना। क्या दे आना? अब जमानत दे आने का मतलब क्या है कि वहां जो भी उनके घर का आदमी और जो भी उसका संबंधित है कि भाई आप के उस पर छोड़ रहा हूं, यदि ये नहीं देते तो मैं ले जाऊंगा अभी इनको, यदि ये नहीं देते हैं, बेल नहीं देते हैं, तो मैं अभी ले जाऊंगा। तो पुलिस का आदमी आता है और पुलिस का आदमी कहता है देखो जी ये वारंट है, इनका अवेलेबल वारंट है, आप अपना आईडी दे दो और मैं एक कॉपी दे देता हूं आपको, और एक कॉपी मेरे को जाके जमा करानी है और इतने तारीख को आ जाना। अब देखो समन में और बेलेबल वारंट में क्या अंतर रहा? समन तो एक सिर्फ सूचना थी, आप नहीं आते तो कोई असर नहीं पड़ता, लेकिन वारंट में नहीं आए ना तो दूसरी बार वो अरेस्टिंग वारंट निकाल देंगे, पुलिस वाले किसी भी समय आएंगे और पकड़ कर ले जाएंगे। बात समझ रहे? तो वारंट क्या है? दूसरे व्यक्ति को यह आदेश दिया गया है कि you are to compliance this order, आपको इस अनुपालना करानी है, आपको करानी है ये, ठीक है। तो इस पर पूरा का पूरा एक चैप्टर 6 है, सेक्शन 61 से लेकर 89 तक का पूरा एक चैप्टर है, जिसमें दोनों चीजें दे रखी हैं, समन भी दे रखा है, वारंट भी दे रखा है। अब प्रश्न आता है कि ये कब निकाले जाते हैं, कब निकाले जाते हैं? जब कोर्ट को कोई जरूरत पड़ रही है। अब देखो पूरा प्रोसीजर कहां से शुरू हुआ था, हमने किया था 154 से शुरू हुआ ट्रायल, ये सब चीजें चली। तो उस समय आपने देखा था कि मान लो मामला ट्रायल तक पहुंच गया, या मान लो कोई कंप्लेंट आई, एक कंप्लेंट सीधी आ गई कोर्ट में, कंप्लेंट सीधी कोर्ट में आ गई, और कंप्लेंट जब सीधी कोर्ट में आई कि साहब ये है, तो कोर्ट क्या करेगी, उस पर कोई ऑर्डर देने से पहले, ये एक नेचुरल जस्टिस का नियम है कि should be given an opportunity to hear opposite party also, दूसरे पक्ष को भी सुनवाई का अवसर देना, ये एक नेचुरल जस्टिस है। तो क्या करेंगे, उसको भी सूचना देंगे, ठीक है आप लेके आए ना कंप्लेंट, उनको भी बुला लेते हैं क्या मामला है। तो समन निकाला, तो क्या किया, समन निकाला। प्रश्न उठता है कि ये एक तो उस समय हुई स्थिति। एक आपको ध्यान आ रही हो जब आपको ट्रायल्स पढ़ाए थे, क्या पढ़ाए थे? ट्रायल्स पढ़ाए थे। तो ट्रायल में जैसे पहले आपने सेशन ट्रायल पढ़ा था, तो सेशन ट्रायल में आपने क्या पढ़ा था? सेशन ट्रायल में वो कहते हैं जी, पीपी कहता है कि ये मेरे एविडेंसेस हैं, इन एविडेंसेस के माध्यम से मैं इस केस को प्रूव करना चाहता हूं। बोले ठीक है, करना चाहते हो तो, और सर ये मेरी विटनेस लिस्ट है। बोले ठीक है, विटनेस लिस्ट पेश कर दी। अब विटनेस लिस्ट पेश कर दी तो विटनेस अपने आप तो नहीं आएंगे। एक तरीका तो ये है कि पीपी खुद लेके आ रहा है अपने अपने विटनेसेस को, क्योंकि पीपी को ही चीफ एग्जामिनेशन कराना है। चीफ एग्जामिनेशन का मतलब है जो लाया है उसको कोर्ट के सामने उसकी अपनी बात को कहलवाना है, उसको बोलते हैं चीफ एग्जामिनेशन। तो चीफ एग्जामिनेशन उसी को कराना है। तो विटनेस लिस्ट दे दी, तो कोर्ट उसे पूछती है कि क्या आपको कोई प्रोसेस इश्यू कराने, कोर्ट की तरफ से कोई सहयोग लेना है कि साहब फलां विटनेस नहीं आएगा। एक तरीका तो ये है आप बुला लाओगे, ठीक है, नहीं जी मेरे विटनेस सारे आ जाएंगे, मैं पुलिस के माध्यम से अपने विटनेसेस को सूचना दिला दूंगा, आपको कोई प्रोसेस जरूरी नहीं है। तो सारे विटनेसेस ऐसे ऐसे आ जाएंगे, क्योंकि PW1 prosecution witness number 1 खुद आईओ है, आईओ खुद आएगा। ऐसे करके विटनेस लिस्ट है। मान लो 20 लोग हैं, अब उसमें कोई 5-4 लोग ऐसे हैं जिनको देनी हो, तो उनका दो तरीके हैं कि पुलिस वाला जाने के बजाय विटनेस के लिए सीधे ही डाक से ही भेज देते हैं, डाक से ही सम्मन चला जाता है, डाकिया लेकर चला जाता है। ठीक है, किसी व्यक्ति जैसे अभियुक्त को या कोई पेश करने के लिए हो तब तो पुलिस वाला ही जाएगा, बाकी पर पोस्टमैन लेके चला जाएगा और बता देगा। तब ध्यान आ रहा हूं, तब प्रोसेसेस जारी हुई। अब उन्होंने कहा सर ये नहीं आएगा, ये नहीं आएगा। बोले कोई बात नहीं, एक बार हम डाक से भिजवाते हैं, नहीं आ रहा। अब सर बोले सारे हो गए, ये विटनेस नहीं आ रहा है, ना तो ये आता है ना कुछ है। तो वही स्थिति कि नहीं आ रहा है ना, तो विटनेस को बुलाने के लिए भी वारंट जारी किया जा सकता है। फिर पुलिस वालों को लेके आओ इसको, ये मना करे हाँ करे ये इसके ऊपर है, लेकिन इसको लेकर आना है। तो सर ये डॉक्यूमेंट लाने, डॉक्यूमेंट तो दे ही नहीं रहे, बैंक वालों का मामला है।
पहले समन करके कहा भाई डॉक्यूमेंट दिया, नहीं ला रहे, ठीक है वारंट इश्यू कर दो, उनसे कहो अभी जमानत दे रहा हूं, अरेस्ट भी करके ले जाऊंगा और ये डॉक्यूमेंट भी लेके चलने होंगे आप। मतलब क्या समझ में आया कि जो भी कोर्ट को रिक्वायरमेंट है उसकी पालना करनी ही होगी। क्या करनी होगी? उसकी पालना करनी ही होगी। इसमें कोई एग्जम्पशन किसी को नहीं है। कोई ये नहीं कह सकता मैं नहीं जाऊंगा, नहीं जाऊंगा क्या करेगी, तो उनके पास सारी पावर है। आपने देखा होगा कई लोग समन आया और लेने से इनकार कर दो, वो तो गलत बात है, क्योंकि जैसे ही आप लेने से इनकार करोगे तो any order may be passed against you, और वो ज्यादा गलत होगा, क्योंकि यदि कोई कोर्ट कोई ऑर्डर पास करने वाली है, if you were present there you may oppose, you may put your version, sir मेरा भी तो ये है, मेरी भी बात तो सुन लो। तो कोर्ट सही गलत का सही निर्णय तब करेगी। तो कभी भी नहीं करना चाहिए कि समन नहीं लेना है या समन से भागना है, उसका कोई औचित्य नहीं है। क्योंकि मान लो जब नहीं मिला तो दूसरे तरीके हैं, आपके घर पे चिपका देगा, और भी कई तरीके हैं, अखबार में निकलवा देंगे, ठीक है ना। तो ये तो दो चीजें के बारे में इस चैप्टर में हम पढ़ने वाले हैं। मैंने एक जनरल आइडिया दिया है, जैसे कि मानो कि आपको कुछ आता ही नहीं था, है ना। अब हम पढ़ेंगे, अब थोड़ा थोड़ा नोट्स में एक एक दो दो लाइन में मैंने लिख दी है, उसमें जो भी जिस्ट है ना वही आपको पढ़नी है, not more than it. जैसे सबसे पहले प्रारूप के बारे में लिखा हुआ है कि दो कॉपी में होता है, ठीक है, और रिटर्न होता है, और इसका फॉर्मेट दिया हुआ है सीआरपीसी में। और अब देखो यहां लिखा है ना कि प्रिसाइडिंग ऑफिसर के साइन द्वारा, पेन है और दूसरे प्रिसाइडिंग ऑफिसर के साइन द्वारा। अभी देखो क्या नियम ये भी है कि मान लो आपने देखा होगा, आप तो खैर गए नहीं होगे, कभी कोर्ट जाओगे ना तो कोर्ट में क्या व्यवस्था है कि जैसे मान लो 10 बजे की कोर्ट है तो 10 बजे से 10:30 बजे तक का टाइम जज का चैम्बर का होता है। डाइस पे नहीं बैठेगा, डाइस पे बैठने का 10:30 बजे का टाइम। आधा घंटा पहले क्या करेगा, अपने चैम्बर में बैठेगा, किस चीज की सुनवाई करनी है एक बार देखेगा, सरसरी तौर पर उन सब चीजों को देखेगा, क्या क्या लिस्ट देखनी है, क्या करना है, आधा घंटा। फिर लंच में भी अपने चैम्बर में। और फिर क्या होगा कि 5 बजे तक का टाइम है तो 4:30 बजे तक, 4:30 बजे सारे जजेस उठ जाते हैं, 4:30 बजे से 5 बजे तक उनका चैम्बर का टाइम है। ऐसा नहीं कि टाइम सबके लिए वही है 10 से 5 का, लेकिन आधा आधा घंटा दोनों टाइम चैम्बर का टाइम है। चैम्बर में क्या करते हैं ये, जैसे ही लास्ट में आएंगे 4:30 बजे उठ के आए तो जो रीडर है वो सारी फाइलों को लेकर आएगा और सारी फाइलों पर, क्योंकि इतनी फाइलें थी उन पर उन्होंने उस समय साइन नहीं किए, तो मान लो कोई प्रोसेसेस जारी हो रही हैं, कोई वारंट जारी हो रहा है, तो वो आएगा और उस पर बस इनिशियल करता चला जाए। मान लो गलत साइन हो गए हैं तो who were responsible, is presiding officer responsible? No. यहाँ जो कोर्ट ऑफिसर के तौर पर प्रिसाइडिंग ऑफिसर जरूर है, लेकिन जो वहाँ रीडर है, जो वहाँ साइन करा रहा है, वो तो इनिशियल मारता जाता है बस। इनिशियल मतलब एक चिन्ह, उसके अलावा वो सारे की सारी की रेस्पॉन्सिबिलिटी किसकी है, जो करा रहा है। ठीक है। तो जब भी कभी समन निकालते हैं तो इतनी सारी फाइलों में वैसे ही साइन करने होते हैं। इसके लिए क्या कर रखा है कि समन्स को जरूरी नहीं है कि पीठासीन अधिकारी प्रिसाइडिंग ऑफिसर साइन करे, उस पर मोहर लगी रहेगी। ऑन बिहाफ ऑफ जज वहां का कोर्ट का रीडर भी साइन कर सकता है, it is legal, court का ऑफिसर ही साइन कर देगा। ठीक है। नेक्स्ट सेक्शन 62। अब समन किसको जारी करते हैं? देखो अभी पढ़ रहे हैं, ये पोर्शन पढ़ रहे हैं हम क्रिमिनल लॉ में, ठीक है। ऐसे ही 5 से लेकर 32 तक के पोर्शन सीपीसी में भी समन्स के दिए हुए हैं, वहां भी समन की बात, वहां सेक्शन समन्स में, और एक ऑर्डर पूरा का पूरा, पूरा का पूरा एक ऑर्डर, ऑर्डर 5 समन्स पर है, ठीक है। इसमें और उसमें थोड़ा अंतर है, ऐसा नहीं हूबहू एक ही नहीं है, अंतर है। वहां जो समन्स जारी हो सकते हैं वो ईमेल से और डाक से, क्योंकि वो सिविल मामले हैं। यहाँ पर किसको दे रहे हैं? पुलिस अधिकारी को, या पुलिस अधिकारी के अलावा किसी प्राइवेट आदमी को भी दे सकते हैं, किसी और व्यक्ति को भी दे सकते हैं। लेकिन in general course of business police is directed by the presiding officer to execute the summon, वही निष्पादन के लिए उत्तरदायी है, उसी को निर्देशित किया जाता है। 63 में अब देखो लाइन, सिर्फ हेडलाइन पढ़ोगे ना कि जो कॉर्पोरेशंस हैं, है ना, कॉर्पोरेशंस में समन्स की एग्जीक्यूशन किसके ऊपर होगी? हेड ऑफ the corporation, या सोसाइटी है तो उसमें भी जो सेक्रेटरी है उसके ऊपर हो जाएगी। तो not important, बस आपको एक आइडिया होना चाहिए। कॉर्पोरेट का मतलब क्या है। देखो यहाँ कॉर्पोरेट के लिए क्यों दिया असली तौर पर, मान लो किसी कंपनी के विरुद्ध केस हुआ है, कंपनी के विरुद्ध, तो entity of company is separate from its directors, वो भी एक व्यक्ति है, कंपनी भी क्या है, एक पर्सन के तौर पर है, तो इसलिए उसमें दिया हुआ है। फिर 64 में दे रखा है कि यदि वो व्यक्ति जिस पर समन की सर्विस होनी है, समन्स की सर्विस होनी है, that is not available, तो क्या करेंगे? तो यहां पे ध्यान रखना, ये क्वेश्चन आता है, ये आपको ध्यान रखना है। Adult male member of his family, क्या इंपॉर्टेंट है? Adult male member of his family, तो जो अडल्ट मेल है, ठीक है ना, किसी भी वयस्क पुरुष पर कराई जा सकती है। अब जैसे सीपीसी में चले जाएंगे तो ये किसी भी वयस्क व्यक्ति पर महिला भी हो सकती है, लेकिन यहां पर क्या है, अडल्ट और मेल, मेल मेंबर होना चाहिए फैमिली का, उस पर कराई जा सकती है। फिर नेक्स्ट सेक्शन 65 है, कभी कभी ऐसी स्थिति हो जाए कि जो ऊपर सर्विस के तरीके दे रखे हैं इनमें से किसी में सर्विस नहीं हो पाती है, तो फिर क्या तरीका है कि उसके घर का जो कॉन्स्पिशियस पार्ट है, कॉन्स्पिशियस पार्ट जहां से आता जाता है सब दिखता है, सहज दृश्य स्थान, कॉन्स्पिशियस पार्ट बोलते हैं सहज दृश्य स्थान, उस पर वहां पर चिपका दिया जाएगा सम्मन कि भाई ये आ रहा है जा रहा है देख रहा है कि कहाँ क्या है, तो समन्स को वहां चिपका दिया जाएगा। इतनी इतनी ही बातें आपको ध्यान रखनी है, not more than it. Sir प्रणाम, क्लास में हूँ। हाँ क्लास में हूँ अभी, एक बार बात है। हाँ क्लास में हूँ सर मैं अभी, हाँ थोड़ी क्लास। फिर 66। अब जैसे अब एक एक लाइन के क्वेश्चन, क्वेश्चन आंसर की तरह है, बहुत शॉर्ट क्वेश्चंस की तरह। जो पब्लिक सर्विस सर्वेंट है कैसे कराओगे, सरकारी सेवा में है, हेड ऑफ that department उसके पास जाएगी और वो रेस्पॉन्सिबल है कि वो सर्विस करा के भाई आपका सामान आया है। जैसे एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट के पास में तो प्रिंसिपल सेक्रेटरी उस डिपार्टमेंट का उसके पास चली जाएगी, देखेंगे फला आदमी हमारे डिपार्टमेंट का डिस्ट्रिक्ट एग्रीकल्चर अफसर है, वहां से सीधी उसके आ जाएगी, वो उसकी सर्विस करा के, अब दो कॉपी है उसकी, एक कॉपी उसको दे देंगे रिसीव करा के और उसको वापस कोर्ट में पहुंचाएंगे। कोर्ट को भी पता चलनी चाहिए कि he has received the summon. अब जैसे 67 है, कभी कभी क्या होता है कि हमें बाहर कराना होता है बियॉन्ड the jurisdiction, तो बियॉन्ड the jurisdiction क्या कराएंगे, तो बियॉन्ड the jurisdiction में कोई दिमाग नहीं लगाना। यहां से जैसे मान लो जयपुर से है, जयपुर से हमें कराना है, दौसा में कराना है, भरतपुर में कराना है, आगरा में कराना है, कहीं और कराना है, तो सीधे क्या चला जाए वहां के मजिस्ट्रेट को चला जाएगा, और वो आदमी वहां रह रहा है तो वो ऐसे कराएगा मानो कि उसी ने समन निकाला है, ठीक है ना। अब जैसे नेक्स्ट सेक्शन में दे रखा है सबूत क्या होता है कि भाई सर्विस हो गई या नहीं हुई। सबूत कुछ नहीं है, सबूत इतना सही है कि उसका उसका पीछे उस पर साइन करा के और लिख के सर्विस हैज बीन कंप्लीटेड और साइन करा के वापस भेज देना है, अर्थात एंडोस्ड करके वो वापस भेज देना। 69 कोई विटनेस है तो विटनेस के लिए कहाँ से निकाल दोगे? डाक से। अब देखो ये तो थे 61 से 69 तक समन्स के संबंध में। यहां समन्स के संबंध में बहुत बहुत कम एरिया है। वहां देखोगे सीपीसी में तो समन्स पर सेक्शंस दिए हुए हैं और पूरा का पूरा एक ऑर्डर दिया हुआ है। ऑर्डर 5 पूरा का पूरा इसी पर बेस्ड है और ऑर्डर 5 में रूल कम नहीं है। जो अभी आप प्रतिस्थापित तामील पढ़ रहे थे अभी 65 में, वो 5/20 में है। वहां ऑर्डर 5 रूल 20 में दे रखा है सीपीसी में, यही सेम चीज वहां 5/20 में दे रखी है, वो भी पढ़ाएंगे। देखो सेक्शंस के नंबर इंपॉर्टेंट नहीं है, जहां मैं कहूं कि ये नंबर इंपॉर्टेंट है, जैसे सेक्शन 70 पढ़ रहे हैं, कौन सा 70, तो सेक्शन 70 में पढ़ रहे हैं ना, तो जब आप जुडिशियल अफसर के तौर पर कोर्ट में बैठेंगे ना, तो पूछ रोज देखोगे, हर रोज एक एप्लीकेशन लेकर आएगा, क्या है ये कि सर ये 70(2) की एप्लीकेशन है, काय की एप्लीकेशन है? तो देखो क्या है, एक बार किसी मजिस्ट्रेट ने वारंट जारी कर दिया, क्या समझ में आया? एक बार किसी मजिस्ट्रेट ने वारंट जारी कर दिया है तो वारंट वो तभी समाप्त होगा जब वो ही समाप्त करेगा, या तो उसकी ऊपर की कोर्ट कर सकती है, अन्यथा वही कोर्ट वारंट को समाप्त कर सकती है, तब तक नहीं। तो 70(2) की एप्लीकेशन आती है, किसकी एप्लीकेशन आती है? 70(2) की एप्लीकेशन आती है, किस बात के लिए? वारंट कैंसिल कराने के लिए। Otherwise this warrant shall be continuously standing, तो इसी को बोलते हैं स्टैंडिंग वारंट। भाई साहब नमस्कार।
या यहीं हूँ, क्लास में हूँ, आपके आने का है क्या? आ जाओ, आ जाओ। आप कितने बजे के आसपास आओ? नहीं वो तो है, लेकिन फिर उतना टाइम तो मिलेगा नहीं आज। आज मैंने क्या है कि कोई मेरी मीटिंग है, 2-3 काम है मेरे इम्पोर्टेंट, तो हाँ उतना टाइम तो मिलेगा नहीं आज का डिस्कशन वाला। हाँ तो कर लेंगे डिस्कस। मैं 12 बजे तक क्लास लूंगा, बस उसके बाद ही निकलूंगा। आप आओगे तो 10-15 मिनट बैठ जाऊंगा। <laughs> और वो 10-15 मिनट में इतने बड़े एक्ट हैं, उनसे होगा नहीं वो। हाँ मैं अभी पूछ लूंगा, 12 बजे मैं कॉल करूंगा उनको, तो पूछूंगा क्या है। नहीं मैं कॉल करके पूछ लूंगा। और अभी तो भाई साहब क्या पता गवर्नमेंट रहेगी जाएगी, आप चिंता ही मत करो। वो तो ये सब वही है भाई साहब, जो रोज करते आए हो वही है, और कुछ है नहीं। अरे नहीं हो रहा 1 जुलाई से लागू, मोदी जी जा रहे हैं, 4 तारीख को नहीं रहेंगे प्रधानमंत्री, ये पक्का हो गया। <laughs> ठीक है भाई साहब, करता हूँ ना। अब आप ये देखो कि कितनी आफत करके रख दी इन लोगों ने। अब ये कोई डिस्ट्रिक्ट जज हैं, नए एक्ट लागू होंगे, उन्हें तैयार करना है, ये सारे अधिकारियों के साथ दिक्कत है। ऐसा नहीं सब परेशान होंगे। अब उनको भाई वो तो हम तो रोज पढ़ाते हैं, मैंने पढ़ भी लिए, उनमें कोई चेंज है नहीं, मैंने तो सबको यही कहा कुछ नहीं हुआ है चेंज, लेकिन सबको क्या फोबिया लग गया पता नहीं यानी क्या है, उसको एक बार पढ़ना पड़ेगा। रनिंग कोर्ट्स की स्थिति है ये, सबको ये दिक्कत भाई। एक बार वो तो सीआरपीसी बोलते हैं, बोले नई सीआरपीसी, नई IPC, नई एविडेंस को एक बार डिस्कस करवाओ। और ये सबको कोर्ट में दिक्कत आएगी, नंबर्स की दिक्कत आएगी। वैसे राहुल गांधी ने कह दिया है कि 4 तारीख को हम आ रहे हैं, फिर ये सब खत्म कर देंगे, क्योंकि ये 160 एमपी निकाले थे उस दिन वाले, ये उन्होंने पारित कराया था। और जैसा कि अभी देश की फीडबैक है उसमें कोई संभावना नहीं है दोबारा रिपीट होने की सरकार की। वो तो 400 पार और 500 पार कह रहे थे, होगा नहीं। खैर वो पॉलिटिकल मामले हैं, अपने को ज़्यादा इंटरेस्ट नहीं है। पर हमारे को तो ये है कि एक्ट मतलब कितनी अव्यवस्थित स्थिति हो जाएगी, जबकि चेंज कुछ ज्यादा बड़ा है नहीं, उसमें नंबर्स का चेंज है, लेकिन कितने विद्यार्थी पूरे देश में 20 लाख तो एडवोकेट हैं। कितने एडवोकेट हैं? 20 लाख एडवोकेट परेशान होंगे, और कम से कम 50,000 से ज्यादा शिक्षक हैं, वो परेशान होंगे, और कम से कम 20 लाख से ज्यादा स्टूडेंट हैं जो इन एग्जाम्स में लगे हुए हैं पूरे देश में, वो परेशान होंगे। मतलब 50 लाख जनता तो डिस्टर्ब होगी इस कानूनों से सिर्फ है।
सारे आगे ला, सारे आगे आगे ला, जो मेन सेक्शन थे वो पीछे कर।
नहीं, इसका कोई यूटिलिटी नहीं है भाई। मतलब कुछ चेंज करते ना, जैसे उन्होंने एक आध चीजें चेंज की हैं, उन्हें वही कर सकते थे, क्या असर पड़ रहा था भाई? कोई यूटिलिटी होती, ऐसा करने से ऐसा हो जाएगा, हाँ ऐसा कर सकते थे। आप लिखा सकते थे अमित शाह संहिता, भाई आपको नाम ही तो लिखाना था, इसमें तो कोई दिक्कत ही नहीं थी कि भाई हमने नाम बदल दिया, एक का नाम लिखा देते मोदी जी संहिता, वो कोई समस्या नहीं थी, वो आप कर सकते थे, उसे उसमें तो कोई कुछ कहता ही नहीं। कह देते कि देखो हमने कवर पेज बहुत बढ़िया लगाए हैं, सारी चीज। 1860 की जगह पे आप अभी कर देते 2024, हो जाता वो भी। लेकिन ये कोई मतलब दोनों चलेंगे, 15 साल तो दोनों चलेंगे। वो पुराने केसेस तो पुराने लॉ से ही गवर्न होंगे ना, उनमें चेंज कैसे करेंगे? वो तो जो चल रहा है जिससे चलेगा, नए रजिस्टर्ड होना शुरू होंगे तो कम से कम पुराना जो जितना भी है तो 15 साल में खत्म होगा, 15 से 20 साल में केस, पुरानी तो चलती रहेगी, 15-20 साल में होगा। देखो क्या है, एक जब नेशनल मूवमेंट पढ़ते थे तो एक वो चला था स्वदेशी आंदोलन। स्वदेशी आंदोलन के पीछे ये था, वो उस समय आवश्यकता थी नेशनल मूवमेंट के टाइम पर। वो आवश्यकता इसलिए थी क्योंकि अंग्रेज क्या कर रहे थे, बाहर से कच्चा माल ला रहे थे, वो यहाँ से कच्चा माल ले जा रहे थे, यहाँ कपड़ा बेच रहे थे और उसके लिए ज्यादा पैसे कमा रहे थे, सभी पे ऐसा काम वो कर रहे थे। उस समय हमारी जो वेल्थ थी विदेश में जा रही थी। वेल्थ क्या है? हमारी एनर्जी। वेल्थ का मतलब क्या है? हमारी एनर्जी। धन का मतलब क्या है? हमारी एनर्जी। जो कुछ भी आप काम करते हो ना, आपने मेहनत की, उसके बदले में आपको कुछ पैसा मिला, वो आपकी एनर्जी का ट्रांसफॉर्म नेचर है। मैं हमेशा कहता हूं, ये कार जो बाहर खड़ी है वो कार लोहे की नहीं है। एमके सिंह ने इतना काम किया, उसके बदले में वो कार आई है। एक तरह से हर एक इंसान का जो एनर्जी है वही धन है। एनर्जी का मतलब शारीरिक और मानसिक। एक आदमी शरीर से 500 रुपया कमाता है, एक आदमी 5000 रुपये कमा लेता है, अंतर कोई नहीं है। उसकी मानसिक ऊर्जा लगाता है, इसलिए उसके एक आदमी बहुत सारे लोगों की मानसिक ऊर्जा इकट्ठी कर लेता है, 5 लाख कमाता है। अडानी अंबानी करोड़ों कमाते हैं। तो ये मानसिक ऊर्जाओं का ले लेना और उनके माध्यम से पैसा कमाना, यही एनर्जी, यही चीज अर्थव्यवस्था है। तो उस समय जरूरत थी स्वदेशी की, लेकिन ये कभी जरूरत नहीं है। जैसे हम जब हड़प्पन काल में थे तो हम क्या कपड़े पहनते थे? वस्त्र बहुत कम होते थे लोगों के पास, या हमने पौधों से पेड़ों से वस्त्रों को लिया। फिर जैसी जैसी एरिया वैसे वैसे वस्त्र डेवलप हुए। अफगानिस्तान में एक अलग टाइप के वस्त्र डेवलप हुए, भारत में एक अलग टाइप के वस्त्र डेवलप हुए, जो यूरोपियन कंट्री है उनमें अलग टाइप। अब यूरोपियन कंट्री के आप और हम पहन रहे हैं ना ये वस्त्र, पैंट शर्ट यूरोपियन कंट्री की। अब ये अफगानिस्तान का सूट पहने बैठी है, अफगानिस्तान में डेवलप हुआ, भारत की नहीं है। इन चिन्हों को मिटाने की कोई जरूरत नहीं है, ये मानव ने पृथ्वी पर डेवलप किए। और हिंदुस्तान, पाकिस्तान, चीन, ये सब क्या है, प्रशासनिक यूनिट्स हैं, लोगों के समूहों की एक प्रशासनिक यूनिट्स हैं देश। इससे क्या असर पड़ता है? अब हम कहें कि साहब नहीं, हम अंग्रेजों की नहीं लेंगे, हम उनकी नहीं लेंगे। अरे भाई ये बिजली किसने दी है बताओ? सारे वैज्ञानिक उपकरण सब यूरोपियन कंट्रीज के हैं, तब आप उन्हें सरेंडर कर दोगे तो हमारे यहाँ तो कोई डेवलप ही नहीं हुए ना। हमारे यहाँ तो मंदिर डेवलप हुए, मस्जिदें डेवलप हुई, गुरुद्वारे डेवलप हुए, बैठे रहो उसमें दीपक जला के, ठीक, कम टू the point. तो वारंट जो जारी होता है वो 70(1 में ही ये बता दिया कि what is its purpose, किस किस काम के लिए होता है। देखो जैसे अभियुक्त है उसे पेश करना है तो आएगा, अभियुक्त से कोई चीज पेश करवानी है तो आएगा, अभियुक्त को कोर्ट में लाना है तो आएगा, और ऐसा व्यक्ति है जिससे कोई वस्तु लेनी है, अभिग्रहण करनी है। जैसे मान लो एक पुलिस को सूचना मिलती है कि साहब इनकी बिल्डिंग में अभियुक्तों ने 1 किलो सोना छुपा रखा है। अभियुक्तों ने बताया कि इंस्टीट्यूट खुला हुआ था और कहीं पुलिस आ गई थी, कहीं जगह नहीं मिली, तो हम जाके नीचे लाइब्रेरी के नीचे फला जगह पर कराए। अब पुलिस वाले आ गए, उन्होंने कहा हमें तलाशी लेनी है। मैंने कहा तलाशी नहीं ले सकते। क्यों ले लोगे तलाशी? अब जब हमें पता भी नहीं है, हम अभियुक्त भी नहीं है, हमें पता ही नहीं है कि मामला क्या है, कि नहीं हमें तलाशी लेनी है आपके इंस्टीट्यूट, हमने कहा हम तो नहीं लेने देंगे। तो वो क्या कहेगा, देखो हमारे पास सर्च वारंट है। क्या कहेगा? तो वो वारंट के रूप है ये, तो इस सर्च के लिए लिया है, आदेश लेकर आया है वो, नहीं करने दो इनको, तो फिर हम रोक नहीं सकते, क्या करना पड़ेगा, तलाशी देनी पड़ेगी। ठीक है, तो यहाँ पे 70 में बहुत सारे जो जो जिस जिसके लिए रिक्वायरमेंट होती है वो दे रखे हैं। और दूसरी बात दे रखी है कि उसका जो पीठासीन अधिकारी है, जो प्रिसाइडिंग ऑफिसर है, वो तब तक बना रहता है, एक बार जारी करने के बाद तब तक बना रहेगा जब तक कि वही उसको कैंसिल ना कर दे। एक 71 में जैसे बेलेबल वारंट है, बेलेबल वारंट में क्या है कि एक आदमी दूसरा श्योरिटी देता है कि हाँ जी ये आ जाएंगे। अब इनको आपको क्या ध्यान रखना है, इसमें नंबर ध्यान रख सकते हो, बेलेबल वारंट कहाँ है। अब नंबर 1 जैसे 70(2 याद रखना है, 70 याद रहे ना रहे, कई बार 70(2 सीधे ही आता है क्लॉज। अब जैसे लिखा है कि वारंट किसको निर्दिष्ट किया जाता है, वारंट टू हुम डायरेक्टेड। अब देखो वारंट किसको होता है, सामान्यतः हमारे पास एक एजेंसी है पुलिस, पुलिस का काम ही ये है है ना। लेकिन इसका मतलब ये नहीं केवल पुलिस को होगी। एक बार मैंने बताया था ना कि एसपी को, जो एसपी था सीबीआई का, उसको कोर्ट ने क्या आदेश दिया कि भाई कल तुम लेकर जो एसपी है यहाँ का जयपुर का, उसको और जयपुर के एडीएम को लेकर आ जाना कोर्ट में। तो एसपी जो सीबीआई का कहा था उसने कोर्ट को क्या कहा, नहीं सर हम तो दूसरे एक्ट से गवर्न होते हैं, हम तो नहीं आपके आदेश की पालना करेंगे। तो कोर्ट ने कहा कि warrant may directed to anybody and you are violating the law, you are violating the direction of the court, तो क्यों ना तुम्हें अरेस्ट कर लिया जाए। और उन्होंने कहा चालानी गार्ड बुलाता हूं, अभी आपको ही सबसे पहले जेल भेजता हूं, फिर देखेंगे कि कौन लाए। उन्होंने कहा सर नहीं मैं ले आऊंगा। ठीक है, तो 72 में है। क्या किसी व्यक्ति को भी किया जा सकता है? वो 73 में दिया हुआ है। ये 73 में ही गिरफ्तारी वारंट है, अरेस्टिंग वारंट, जो कई बार भागते हैं ना, एब्सकॉन्ड हो गया है या इस तरह का कोई व्यक्ति है, तो उनके लिए गिरफ्तारी वारंट जारी होता है। जब भी फिर 74 में एक बात कह दी कि जब भी वारंट जारी कर रहे हैं तो उसकी जैसी सर्विस कराते हो ना, तो उसकी कॉपी कोर्ट को पहुंचानी होती है। 75 में लिख दिया, कभी कभी देखा होगा ना उसमें फिल्मों में कि you are under arrest, ऐसे कैसे अरेस्ट कर लोगे, वारंट लाए हो, बोले देखो मेरे पास तुम्हारे खिलाफ वारंट है, ठीक है ना। तो यहाँ ये बता रही है सीआरपीसी के इस तरह की कभी कार्रवाई हो तो वारंट क्या कर देंगे, दिखा देंगे। 76 में बता दिया कि जैसे ही आप गिरफ्तार करेंगे, गिरफ्तार करते ही आपका ये काम है तो उसको लेकर आना है। यही बात जैसे सेक्शन 57 में था ना, सेक्शन 57 में 76 में लिख दिया है, जो बात वहां लिख रही थी यही यहां लिखी हुई है 76 57। 24 घंटे में आने जाने और यात्रा का समय इसमें शामिल नहीं होता, आने जाने और यात्रा का समय। तो वारंट के अंडर में भी गिरफ्तार करते हो, देखो दो तरीके से गिरफ्तारी हुई, एक तो वारंट निकला तब गिरफ्तारी हुई, एक इन्वेस्टिगेशन में इन्वेस्टिगेशन हो रहा था तब गिरफ्तारी हुई। तो इन्वेस्टिगेशन में भी 24 घंटे में ही पेश करना है, और यहाँ 76 में भी लाए हो तो भी 24 घंटे में ही पेश करना है।
अब आता है कि अरेस्टिंग वारंट को कहाँ कहाँ तक सर्विस कराई जा सकती है, कहाँ एग्जीक्यूट कराया जा सकता है। पूरे देश में कहीं पर भी एग्जीक्यूट कराया जा सकता है, उसके लिए कोई समय वो सीमा नहीं है, कहीं पर भी कराया जा सकता है। अब देखो 78 में कभी कभी ये पूछता है कि आउटसाइड जुरिस्डिक्शन जब भी वारंट का एग्जीक्यूशन के लिए जाता है ना, तो वो एग्जीक्यूट कैसे कराते हैं, तो उसमें अधिकारियों के नाम दे रखे हैं, 4 अधिकारी हैं इसमें, एग्जीक्यूटिव मजिस्ट्रेट है, डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट है, पुलिस सुपरिटेंडेंट है और पुलिस कमिश्नर है। उनको डाक से भेज दो और वो वारंट क्या होगा, यदि वो वारंट अवेलेबल है तो जमानत भर के भेज देंगे। अवेलेबल वारंट में यहाँ पर भी जमानत भर के भेज देते हैं, जैसे पुलिस वाले लेके आते हैं ना, तो घर पे आएगा सर आपका जब अवेलेबल वारंट है अपने घर में से किसी को बुला लो, जमानत दे दो, वो लेकर चला जाएगा। और ऐसे ही मान लो कहीं बाहर है, मान लो यहाँ से कानपुर भेजना है तो कानपुर के पुलिस कमिश्नर को भेज दिया, मान लो जोधपुर भेजना है तो जोधपुर के पुलिस कमिश्नर को भेज दिया। और यदि अवेलेबल वारंट है तो बेल करा के, नॉन अवेलेबल है तो उसका काम है अरेस्ट करो और यहाँ के अधिकारी के लिए उस आदमी को भेज दो। फिर 79 है, देखो इनका एक आइडिया मात्र आपको होना चाहिए, सारों के ना तो नंबर पूछने वाले हैं और इसमें से क्वेश्चन बहुत कम आते हैं। जैसे 12 क्वेश्चन लिए जाने हैं तो ये वो चैप्टर नहीं है जिसमें से क्वेश्चन आने की संभावना हो। एक चैप्टर में से एक क्वेश्चन आएगा, लेकिन चूंकि एक आइडिया होना चाहिए और बहुत शॉर्ट में नोट्स में लिखा हुआ है और मुश्किल से 10-15 मिनट में आप पढ़ सकते हो उसको। अब देखो मान लो बाहर है वारंट, बाहर वारंट भेजा, तो क्या है कि जैसे ही वारंट के लिए बाहर भेजा तो 30 किलोमीटर के रेडियस में वो आदमी आता है तो वहां से पकड़कर सीधे लाकर उसी कोर्ट में पेश कर देंगे। मान लो 30 किलोमीटर से दूर है तो वहां जो भी मजिस्ट्रेट है ना उसके साथ यहाँ उसको पेश करेंगे और वहां से पेश करके उससे कहेंगे सर ट्रांजिट रिमांड दे दो। कौन सी रिमांड? ट्रांजिट। ट्रांजिट मतलब यहां से ले जाकर वहां पेश करेंगे। उसके लिए हमें ऐसा आदमी को, हमने तो आपको 24 घंटे, क्योंकि दूर है, आपके सामने पेश कर दिया। जैसे मान लो यहाँ से वारंट जारी कर रखा है, पुलिस गई वारंट लेकर और एक आदमी को पकड़ लाई तमिलनाडु में। अब तमिलनाडु में मैसूर में या पकड़ लिया उसको, तो करना क्या पड़ेगा, वहीं पेश करना पड़ेगा। पेश करके कहा, कोर्ट में कहना पड़ेगा सर ये इस आदमी के खिलाफ जयपुर की कोर्ट में मामला दर्ज है और ये आदमी हमें वहां के लिए चाहिए, इसके लिए हमें ट्रांजिट रिमांड दे दो। तो वो ट्रांजिट रिमांड देगा यहाँ तक के यहाँ पेश करने के लिए, तो वहां से लाकर यहाँ पेश कर देंगे। ठीक है। अब देखो एक और चीज समझो, यहीं पर आपको सेक्शन 80, 81, 82, 83 एक साथ समझो इनको, पहले गौर से मेरे को सुनो, फिर आप रीड कर लेना। देखो क्या है मामला कि मान लो कोई स्टैंडिंग वारंट जारी है और वो आदमी अवेलेबल नहीं हो रहा है, लेकिन वो आदमी सूचना मिली कि साहब वो तो मैसूर में है। अब मैसूर में है तो पुलिस मैसूर पहुंच गई। जब पुलिस मैसूर पहुंच गई तो उसने क्या किया, पेश कर दिया, पेश कर दिया कोर्ट के सामने। अब जब कोर्ट के सामने पेश कर दिया ना, तो जैसे मजिस्ट्रेट के सामने पेश करोगे, कभी भी पेश करोगे, तो जो पकड़ कर लाए उन्होंने तो ये कहा कि साहब हमें रिमांड चाहिए ट्रांजिट। कौन सी वाली चाहिए? ट्रांजिट, यहां से वहां तक ले जाने वाली रिमांड चाहिए। तभी उसका वकील भी आ गया, उन्होंने कहा सर 437 की एप्लीकेशन मेरी पेंडिंग है, उसे डिसाइड करो पहले। कौन सी? ध्यान आ रहा है 437 है? हाँ, कि सर नॉन बेलेबल मामला है, अब वहां जुरिडिक्शन तो है नहीं कि वही लेगा, तो उसने पेश कर दी बेल एप्लीकेशन, वहां के कोर्ट में कर दी, अपराध यहाँ हुआ कोर्ट में वहां के में कर दी, तो कोर्ट में वहां के में कर दी, तो वो ये नहीं कहेगा जुरिडिक्शन के बियॉन्ड कर रहे हो, बोले ठीक है उससे सुन लेते हैं। अब सुनवाई करने के बाद उसे लगा कि इसको कैंसिल कर देते हैं, तो जैसे ही आप कैंसिल करोगे, जैसे ही आपने कैंसिल की, वो दूसरी साथ के साथ लिख के लाया, तो बोले सर आपने कैंसिल की, मैं अभी मुझे को ऑर्डर की कॉपी दे दो। वो क्या कहेगा, ऑर्डर की कॉपी दे दो मेरे को। अब तत्काल ऑर्डर की कॉपी देनी पड़ेगी। वहीं कोर्ट कंपाउंड में ही दूसरा कोर्ट है, सेशन कोर्ट, उसके यहाँ पे जाके उसने 439 लगा दिया। क्या लगा दिया? 439। अब उसने कहा, उसने भी कैंसिल कर दी। उन्होंने कहा सर मेरे को ऑर्डर की कॉपी दे दो, मैं ही हाई कोर्ट है, मैं हाई कोर्ट में लगा देता हूँ। ये सलमान खान के मामले में हुआ था ना कि सलमान खान आया यहाँ एक बार तो जेल में रह लिया, उन्होंने कहा जेल बहुत गड़बड़ है, फिर वो वापस आया। अब पुलिस पहुंच गई जोधपुर की, जोधपुर की पुलिस पहुंच गई तो उसने बंबई में ही पेश कर दिया। तो उसके यहाँ तो एक से एक बढ़िया वकील थे। बढ़िया का मतलब है, कोई भी आदमी बढ़िया का मतलब है अपने काम को शानदार तरीके से करता हो, वही बढ़िया होता है। बढ़िया का मतलब इंटेलिजेंट नहीं होता। एक आदमी इंटेलिजेंट है लेकिन महा आलसी है तो वो तो जीरो है, उससे तो दूर ही रहना चाहिए। जो आलसी है उससे बुरा इंसान तो कोई होता ही नहीं। उसे तो दोस्त भी मत बनाना कभी, क्योंकि उसकी परछाई में आप भी आ सकते हो। आलसी से तो सीट उसके नजदीक सीट पे ही नहीं बैठना चाहिए कि ये आदमी आलसी है, ठीक है ना। तो बढ़िया शानदार एडवोकेट थे। शानदार का मतलब ही क्या है कि जो आलसी नहीं है, तत्काल काम करता है, फटाफट अपने काम पे हमेशा तैयार रहता है। तो वहां उन्होंने एप्लीकेशन पेश की, खारिज 437 खारिज, उन्होंने 439 पेश कर दी, खारिज, उन्होंने तत्काल 439 हाई कोर्ट में पेश कर दी। हाई कोर्ट ने कहा बेल ग्रांट और रीड विद 81, तो सेक्शन 81 है, वो कौन सा है? 81। तो जुरिडिक्शन के बियॉन्ड भी क्या होता है कि वहां जमानत के अधिकार समाप्त नहीं होते, जहां भी पकड़ा जाएगा वहीं जमानत के अधिकार मिले हुए, वहां उसकी जमानत हो गई। जमानत हो गई तो कहा, अब कंसेप्ट ये है वंस बेल ऑलवेज बेल, एक बार जमानत हो गई है, जमानत हमेशा ही है, कंटिन्यूअस है। तो उन्होंने कहा जाके एक जमानत जाके वहां की सेशन कोर्ट में भरवा दो। कहाँ की में? जोधपुर की सेशन कोर्ट में। तो जाके वहां आया और वहां उन्हें कि साहब मेरी जमानत हो गई है और मेरे को बॉम्बे हाई कोर्ट ने डायरेक्शन दिया हुआ है कि मैं जमानत, उस जज ने जमानत भर ली। ऐसा नहीं होता कि भाई जोधपुर हाई कोर्ट ने दिया हुआ है तो यहाँ का सेशन कोर्ट नहीं माने, नहीं, नहीं, ऐसा नहीं है, क्योंकि वो सेशन कोर्ट का जज नहीं मानेगा तो वो कंटेम्प्ट में जेल चला जाएगा। कंटेम्प्ट सब पे लगती है, कोई नहीं है एक के ऊपर एक, एक के ऊपर एक है, सबके ऊपर कंटेम्प्ट का मामला है। हाई कोर्ट जज थे कर्णन, उन्हें जेल में रहना पड़ा था हाई कोर्ट जज को। उन्होंने पता क्या किया, बोले सुप्रीम कोर्ट से मैं कोई कम थोड़े ही हूं। उन्होंने सुप्रीम कोर्ट के जजेस के वारंट जारी कर दिए, उन्हें अरेस्ट करके लाओ। सुप्रीम कोर्ट ने वो कैंसिल किए और फिर कर्णन को अरेस्ट कराया, जेल में रखा 6 महीने तक। उन्होंने सुप्रीम कोर्ट जज के लिए वारंट जारी कर दिया था। मुश्किल से 5-7 साल पुरानी घटना, ज्यादा पुराना नहीं है मामला।
जेल में तो उसको पोजीशन मिल जाती
नहीं नहीं, रिटायर होते ही अरेस्ट कर लिया। रिटायर जिस दिन रिटायर हुए उसके नेक्स्ट डे ही, जिस दिन रिटायर हुए थे उसके नेक्स्ट डे अरेस्ट कर लिया था उन्होंने। उन्होंने कहा सर आप यहाँ आप तो रिटायर तो हो गए, अब जेल चलो। करना उनको जेल।
है। अपना IPC में है कि मतलब प्रोटेक्टेड बाय the law, तो जैसे कि गलत दे भी देता है।
सेक्शन 77, अरे वो डाइस पे बैठते ही है, अन्यथा तो बहुत सारे लोग ये कहेंगे डाइस पे बैठे हमारे खिलाफ जानबूझ के गलत है मुकदमा वो किया ये किया, प्रोटेक्शन है वो, लेकिन इलीगल काम थोड़ी करोगे, इलीगल काम के लिए कोई प्रोटेक्शन नहीं है। जैसे एक सेक्शन है 197, उसमें अधिकारियों कर्मचारियों को प्रोटेक्शन मिला हुआ है, उनके खिलाफ तब तक कॉग्निजेंस नहीं होगा जब तक वो नहीं आएगा। लेकिन ये थोड़े ही इलीगल काम करोगे तो उसमें भी उसमें जरूरत नहीं है। जैसे अभी कर्नाटक का सांसद है, पब्लिक सर्वेंट में आता है प्रज्वल रमन्ना, तो प्रज्वल रमन्ना पे रेप के केसेस हैं और केसेस भी बैठेंगे करीब 2800 महिलाओं के साथ रेप का मामला है। तो ये थोड़ी है कि उसका भाई प्रोसिक्यूशन सैंक्शन लेंगे फिर कॉग्निजेंस लेगा, तत्काल कॉग्निजेंस होगा। इलीगल में नहीं है, वो प्रोटेक्शन अलग है, वहां प्रोसिक्यूशन सैंक्शन की जरूरत नहीं पड़ती है।
ग्रांट होगी इसमें आउटसाइड जुरिस्डिक्शन को वारंट।
तो ये 81 में आउटसाइड ज्यूरिडिक्शन ही तो बेल होती है, 81 है ही इसी के लिए।
वारंट एग्जीक्यूट नहीं होगा ना, क्योंकि बेल होगी, वारंट नहीं होगा, वारंट
नहीं, जो वारंट है ना, ठीक कहा आपने, अच्छा प्रश्न पूछा, ये नियम भी बिल्कुल सही है कि वारंट जिसने कोर्ट ने जारी किया है उसी के द्वारा होगा। तो फिर उस जो वारंट है, वारंट को वापस जाएगा वो वारंट कोर्ट में, और उसमें लिखा जाएगा इस मामले में जमानत की जा चुकी है, तो वो कैंसिल कर देंगे।
70 2 की एप्लीकेशन।
72 की एप्लीकेशन से ही होगा। 72 में जाके कहेगा सर हमारी जमानत होगी, वारंट कैंसिल कर दो। 72 में ही होता है वारंट कैंसिल।
तो आपको अब आप पढ़ो, हाँ मान लो वैसे नहीं है तो इसमें एक सिंपल था, बेलेबल वारंट है तो जो जिला मजिस्ट्रेट है, पुलिस सुपरिटेंडेंट है, वो उस आदमी को ले जाकर वापस कर सकते थे। मान लो बंबई से उसके ले जाके सलमान खान को यहाँ भेज सकते थे, लेकिन ये दूसरी स्थिति बताई मैंने। तो आप सेक्शन 80 81 को पढ़ लो। अब देखो क्या होता है, ये 82 से लेके 86 तक के पार्ट है ना, ये कभी कभी जैसे वारंट तो जारी कर दिया, वहां तक तो हो गया, लेकिन आदमी कैसा है, एब्सकॉन्ड हो गया है। क्या हो गया? एब्सकॉन्ड हो गया, फरार हो गया है। और ऐसे एब्सकॉन्डेड पर्सन की जो उसको कैसे लाएं, उसको कैसे कंपेल करें कि वो कोर्ट में आए, तो उसको कंपेल करने का एक तरीका है सेक्शन 82। तो एक प्रोक्लेमेशन, उद्घोषणा जारी की जाती है, उसके नंबर, सेक्शंस के नंबर लिख रखे हैं जिन जिन मामलों में होती है। तो प्रोक्लेमेशन ऐसा नहीं कि किसी ने थप्पड़ मार दिया उसमें प्रोक्लेमेशन जारी हो जाए, वो नहीं होगा, ठीक है ना। यहाँ सेक्शंस दे रखे हैं, नंबर्स दे रखे हैं, इनमें प्रोक्लेमेशन जारी होता है। तो उन मामलों में प्रोक्लेमेशन जारी कर दिया। वो प्रोक्लेमेशन है क्या कि इस व्यक्ति को एक तरह से एब्सकॉन्ड डिक्लेयर कर दिया, भगोड़ा घोषित कर दिया है। उद्घोषणा का मतलब है घोषित कर दिया है, घोषित अपराधी है वो। कभी कभी देखा ना, फोटो लग जाते हैं जगह जगह, पेस्ट कर देते हैं फोटो, वांछित, वांटेड करते हैं ना, वो वांटेड भी यही है, वांटेड कर देते हैं तो वांटेड भी यही है, और कोई वांटेड थोड़ी है। जगह जगह फोटो इन लोगों के, तो वो एब्सकॉन्ड लोग हैं, फरार हैं। वो कैसे हैं? फरार। अब दो बातें हैं कि फरार होने के बाद आपने फोटो वोटो लगवा दिया, सब कुछ कर दिया, इनाम भी घोषित कर सकते हो, लेकिन वो नहीं आते फिर भी तो फिर दूसरा है, या तो इनको दोनों प्रोसीजर को एक साथ अप्लाई कर सकते हो, ऐसा नहीं कि पहले इसको करो फिर उसको करो, या एक एक पहले 82 कर लो फिर 83 कर लो। तो 83 में क्या है कि उसकी जो प्रॉपर्टी है ना, आपने उसके प्रॉपर्टी राइट खत्म कर दिया, उसके प्रॉपर्टी राइट खत्म कर दिया। तो चूंकि आदमी इतनी दौड़ काय के लिए लगा रहा है, जो मेन है ना, जैसे 100% में से 95 तो कारण धन का है, किसका है? धन का है। जैसे ही थोड़ा सा समझ आती है, नौकरी वोकरी की बात आती है, भाई चलो ठीक है मेहनत करो। मेहनत किस लिए करनी है? पैसे कमाने।
और किसके लिए करनी है? पैसे से फिर आगे का कंसेप्ट है वो 5% लोगों के लिए, वो है कि रेपुटेशन के लिए। अब जैसे आप मेहनत कर रहे हो भाई, ये मेहनत के अलावा भी दूसरे काम से भी तो पैसे आ जाते हैं, लेकिन आपने कहा कि भाई सोसाइटी में हमारा सम्मान भी हो, सोसाइटी में हर एक आदमी का जज साहब आ रहे हैं, ठीक है, इसलिए है तो सम्मान। एक और होता है रुतबा। रुतबा में और सम्मान में अंतर है, रेपुटेशन में अंतर है। रुतबा, रुतबा क्या है कि किसी ने कुछ कहा, रुतबा मतलब अहंकार की पराकाष्ठा, टॉप लेवल ऑफ इगोइज्म। जैसे किसी ने कल किसी से कहा तो पता लगा कि अच्छा थोड़ी टसल हो गई कि क्या है कि ये तो मंत्री है, मंत्री है तो ठीक है इसकी दुकान तोड़वा दो, पुलिस को कहा तोड़ दो उसको, तोड़ दियो, और बाद में होता रहेगा। ये क्या है? रुतबा। ये नेता काम किसके लिए कर रहे हैं? ये सेवक नहीं है, एक भी, एक भी नहीं है सेवक। जो कहते हैं ना देश सेवा, देश कुछ नहीं है। बहुत सारे लोग देश की चिंता करते हैं, एक जना अगर देश की चिंता कर रहे हैं, वो अभी जयपुर में एक कोचिंग हब बनाया गया है, कोचिंग हब। तो पहले क्या कोचिंग है लाल कोठी में चलती थी, लाल कोठी से कोचिंग हटाई तो झगड़े हुए कोचिंग वालों में और सरकार के बीच में, बोले हम तो नहीं जा रहे, हमारा धंधा बिगड़ जाएगा। तो गहलोत साहब से बात हुई तो उसमें उन्होंने कहा भाई बताओ एक जगह कर देते, तुम्हारे लिए व्यवस्था कर देते, तुम परचेस कर लेना। मैंने कहा हमने कह दिया हाँ कर लेंगे। तो ये जितने कोचिंग वाले हैं उन्होंने 5 प्रतिनिधि बनाए, उसमें से मैं भी एक था। कितने? 5। एक मैं था, एक सामने ही सामने इंस्टीट्यूट चलाते हैं वो थे, ऐसे करके हम 5 लोग इसमें इन्वॉल्व। तो वो धीमे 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 कोचिंग हब बन गया। कोचिंग हब बन गया तो अब हमसे कहा कि भाई खरीदो इसको। मैंने कहा हमारे पास तो दाम ही नहीं है, हमारे तो किराए पे ले रखी है सबने जगह, यहाँ से लेके वहां तक किसी के पास अपनी बिल्डिंग नहीं, सबकी बिल्डिंग किराए की है। एक आध कोई बिल्डिंग होगी तो किसी की होगी, नहीं तो सबकी किराए की। इतने तो पैसे ही नहीं, उन्होंने पैसे बहुत ज्यादा मांगे। मैंने कहा कोचिंग में से निकाले नहीं जा सकते इतने पैसे, इतना पैसा थोड़ी आता है। तो अभी उन्होंने मीटिंग बुलाई, तो उस मीटिंग में मैं गया, मेरे पास भी कमिश्नर था, उसने बुलाई।
तो एक अब वो जब कोचिंग वालों ने नहीं लिए तो ओपन कर दिया सबके लिए, भाई तुम ले लो। तो एक सीए था तो सीए ने ले लिया। अब सीए वहां चीख रहा और बोले मोदी जी ने कहा है देश सेवा और ये वो, और देश बढ़ना चाहिए, ये होना चाहिए, और मैं इन्वेस्टर हूं और मेरा कोई कोचिंग वाला किराए पर नहीं ले रहा। फिर मैं खड़ा हुआ, मैंने कहा जिस दिन से कोचिंग हब का नाम आया इसे बनवाने में, यहाँ से पहले दिन से मैं इससे साथ जुड़ा हुआ हूँ। ये जो सीए महोदय चिल्ला रहा है ना, इसके लिए थोड़े बनाया था। इन्वेस्ट करना है तो कहीं पर भी कर, इन्वेस्टर्स के लिए थोड़ी थी, कोचिंग इंस्टीट्यूशंस के लिए थी। और ये कहा गया था कि हम रियायती दर पे देंगे, आप यहाँ पे बेच रहे हो इसको। और कोचिंग इंस्टीट्यूशन चलाने वाले कौन लोग होते हैं? जो लोग खुद सफल नहीं हुए, बाद में दूसरों को सफल कराने की कोशिश कर रहे हैं, वो लोग हैं। और रही बात, मैंने कहा सीए से कहा, मैंने कहा देख ऐसा है, देश सेवा और देश के बढ़ाने की मन सोच, अपने को बढ़ाने की सोच, तू बढ़ जाएगा ना तो देश अपने आप बढ़ जाएगा। बहुत सारे लोग देश की सोच रहे हैं, बेवकूफ खुद की सोच, कुछ देश की सोचने की जरूरत नहीं है। दो देश को सोचने के लिए आप वोट डाल देते हो ना, कोई बहुत है। देश का मतलब है, जैसे कॉन्स्टिट्यूशन पढ़ाऊंगा तब पढ़ाऊंगा आपको, देश का मतलब क्या है? देश के लोग, हम भारत के लोग, लोगों से देश बना हुआ है, लोग शानदार। ठीक है, नेक्स्ट देखो। तो मैं आपको बता रहा था कि जो लोग फरार हो जाते हैं ना, तो उनकी प्रॉपर्टी कुर्क कर ली जाती है। घर वालों के नाम हो ना, वो नहीं अटैच होगी, वो अटैच नहीं होगी,
इंडिविजुअल।
खुद की प्रॉपर्टी होगी। आपने नाम सुना था ना, एक लेडी थी इंदिरा बिश्नोई, भंवरी देवी का नाम सुना था? हाँ, भंवरी देवी सबको याद है। भंवरी देवी के दो बॉयफ्रेंड थे, एक महिपाल मदेरना और एक और एमएलए थे, नाम था मलखान बिश्नोई। तो दो लोग थे, उसके परिचित थे भंवरी देवी के। तो क्या हुआ कि भंवरी देवी को उन्होंने मरवा दिया, जैसा कोर्ट ने माना। जब मरवा दिया तो उसमें एक लेडी और थी जिसका नाम था इंदिरा बिश्नोई। वो मलखान बिश्नोई जो एमएलए थे उनकी बहन थी, और मलखान बिश्नोई के फादर खुद भी मंत्री वगैरह रहे थे, मतलब पॉलिटिकल फैमिली थी दोनों ही। तो क्या किया कि इंदिरा बिश्नोई की जो प्रॉपर्टी थी वो सारी की सारी माँ के नाम थी, और प्रॉपर्टी 83 में अटैच कर दी, माँ की प्रॉपर्टी कर दी। माँ हाई कोर्ट आई, उन्होंने कहा मेरी प्रॉपर्टी अटैच कैसे करोगे, इंदिरा के नाम कोई प्रॉपर्टी नहीं है। तो तत्काल हाई कोर्ट ने रिलीज की, उन्होंने कहा ऐसे नहीं कर सकते, 83 में परिवार की प्रॉपर्टी रिलीज वो नहीं करने का राइट नहीं है, और वो तत्काल प्रॉपर्टी छोड़ दी पड़ी। जब भी प्रॉपर्टी 83 में अटैच हो जाती है तो 6 महीने के भीतर भीतर कोई आदमी आकर ये कह सकता है कि साहब ये प्रॉपर्टी है ना मेरी है, और उसे बताना पड़ेगा कि मेरी कैसे है।
जैसे सर कोई आदमी का वो केस थोड़ी।
अरे भाई जिसके नाम है उसकी प्रॉपर्टी है, ऐसे तो किसी की भी करेंगे क्या भाई? वाइफ क्या है, वाइफ है क्या है, क्या कह रहे, लवर, रिलेटिव, एक संबंधी है उसकी। फिर रिलेटिव में तो सब आते हैं, जैसे वाइफ है ऐसे साली भी तो हो गई ना, फिर साली की भी अटैच कर लेंगे क्या? नहीं, साला भी तो हो गया ना, ऐसे नहीं करें हैं, दूसरे की नहीं, उसकी खुद की प्रॉपर्टी केवल वही अटैच होगी, खुद के नाम जो प्रॉपर्टी होगी वही। और 6 महीने का टाइम और दिया हुआ है, 6 महीने के भीतर भीतर बता दो वो प्रॉपर्टी किसकी है, और ये तो पाया जाता है कि उसकी है तो प्रॉपर्टी वापस रिलीज कर देंगे। अपना दावा पेश कर सकते हो कि मेरी प्रॉपर्टी। अटैच का मतलब क्या है, अटैचमेंट का या कुर्की का मतलब क्या है? स्वामित्व के अधिकार की समाप्ति, मतलब termination of ownership right, termination of right of ownership, ownership के राइट को टर्मिनेट कर देते हैं। ठीक है, इसको पढ़ लो फटाफट फास्ट, आप 82 से लेके 86 तक ही पढ़ लो। हाँ, 86 में एक चीज और है, जैसे आपने अपील पढ़ी थी ना, है ना, वहां तो आपने 372 से लेके 394 तक अपील के प्रोविजंस पढ़े थे।
और उस अपील में 117 122 भी आ गए थे, 117 और 122 की अपील आ गई थी, लेकिन 86 वाली नहीं आई थी। कौन सी नहीं आई थी? 86 वाले के मामले में पूरा चैप्टर में कुछ नहीं कहा गया है। 86 क्या है कि जैसे मान लो मैं गया कि सर मेरी प्रॉपर्टी कैसे अटैच कर दी, वो तो मेरे रिश्तेदार की थी, भाई की थी, तो मैं दावा कर रहा हूं ना। अब मान लो मेरा दावा नामंजूर हो गया है, तो उसकी क्या होगी? अपील होगी। वो अपील कहां दे रखी है? 86 में दे रखी है। कहां दे रखी है? 86 में दे रखी है। अब यहां से 82 से 86 तक के पार्ट पढ़ लो, एक ही तरह का, numbers are not so important, सिर्फ 82 83 के नंबर आपको पता होना चाहिए और एक 86, तीन नंबर पता रखो, 82 83 86, बस। नंबर पूछे जा सकते हैं तो ये नंबर आ सकते हैं। देखो तीन सेक्शन है, ये सिर्फ नियम है तीन अलग अलग, ये 87 88 89 88 87 में आपको सिर्फ एक ही चीज ध्यान रखनी है। कभी कोर्ट को लगता है ना कि ये आदमी पेश ही नहीं होगा, अपन तो समन के माध्यम से इसको बुलाना चाहते हैं, but he will not present in the he will not present in court, तो वो क्या कर सकता है, he may issue warrant directly. तो जहां समन की जगह पे वारंट जारी कर सकता है, ये 87 है। जब भी फिर वो आदमी आ जाए, कोर्ट में आ जाए, तो बोले सर मैं आ गया कोर्ट में, आपका आपने समन जारी किया या वारंट जारी किया जो भी, तो बोले यार आप आते नहीं हो, कभी आते हो कभी नहीं आते हो, रोजाना कभी किसी को तारीख पर नहीं आते हो। नहीं सर आगे से आऊंगा। कि नहीं नहीं आप बॉन्ड भरो। क्या करो? बॉन्ड भरो और श्योरिटी भी दो कि मैं आऊंगा, उपस्थित होऊंगा। तो बॉन्ड भरने और श्योरिटी देने के बाद नहीं आता है तो वो श्योरिटी फॉरफिट हो जाएगी, ठीक है ना। और मान लो आना शुरू कर दिया, फिर वो उसने वही आदत रखी, कभी आ रहा है कभी नहीं आ रहा है, तो उस बॉन्ड को फॉरफिट कर सकता है। बॉन्ड को फॉरफिट किया और अरेस्टिंग वारंट जारी कर सकता है। भाई अरेस्टिंग वारंट जारी करके ये नहीं है कि फिर छोड़ देगा जमानत लेके, हो सकता है कि जेल भेज दे। उन्होंने कहा चलो तुम आते ही नहीं हो, जेल से हर तारीख पे आ जाया करोगे, क्योंकि वहां तो फिर जेलर लेके आएगा ना हर तारीख पे। नहीं नहीं नहीं, दोनों की स्थिति जरूरत नहीं है ना, दोनों एक ही कोर्ट के द्वारा प्रोसेस जारी करी जा रही, दोनों दो प्रोसेस का कोई मतलब ही नहीं, एक ही निकलेगा। हाँ, समन के स्थान पर वारंट जारी कर सकता है यदि उसको ऐसा लगता है कि नहीं इसकी सर्विस प्रॉपर नहीं होगी, एब्सकॉन्ड हो जाएगा, भाग जाएगा, जो कुछ भी हो जाएगा, तो वो वारंट जारी कर सकता है। दो प्रोसेसेस एक साथ साइमल्टेनियस नहीं लगा जा सकती, दोनों प्रोसेसेस अलग अलग है। मैंने आपको समझाया वारंट का मतलब क्या है और समन का मतलब क्या है।
हाँ, उन्होंने कहा सर समन निकाल लिया आपने कई बार, जैसे एनआई एक्ट है, एनआई एक्ट के केसेस में समन कई बार निकाल दिया, सर वो आता ही नहीं है, तो फिर वो वारंट जारी कर देते हैं, वारंट जारी कर देते हैं, फिर अरेस्ट करके लाना है। पहले अवेलेबल वारंट जारी करते हैं, फिर अवेलेबल पे भी नहीं आता तो अरेस्टिंग वारंट जारी कर देते हैं। नहीं, सेल हो गई है ना, सेल हो गई है तो क्या होता है, सेल होने के बाद पैसा जमा हो जाता है, वो पैसा वापस कर दिया। अब चूंकि उसने तो जो जिसने परचेज की कोई चीज, वो कहेगा मैं तो बोनाफाइड परचेजर हूँ, मेरी सेल क्यों खत्म कर रहे हो? ऐसा नहीं होगा सेल कैंसिल करके वही नहीं तू तो वापस दे। हाँ, पेमेंट आ गया तो पेमेंट, और यदि सेल ऐसी स्थिति में है कि जहां अभी पेमेंट नहीं आया तो सेल को कैंसिल कर देगा और प्रॉपर्टी रिटर्न कर देगा। अल्टीमेटली देखो, इन सेक्शंस का मैंने लिखा भी है नोट्स में, यदि आपने देखा हो, इन सेक्शंस का एक ही काम है कि किसी भी व्यक्ति को कोर्ट के समक्ष उपस्थित कराने के लिए बाध्य करना, और कोई कारण नहीं है। यहाँ प्रॉपर्टी लेने का कारण नहीं है, जेल भेजने का भी कोई कारण नहीं है। यहाँ तो उसे है कि जो लीगल प्रोसेस चल रही है उसमें सहयोग करिए, ये है। पता है क्या, यदि देश में इम्पोर्टेंट इम्पोर्टेंट चीजों के लिए लॉ एक कंपलसरी सब्जेक्ट कर दिया जाए, जैसे आप हिंदी पढ़ाते हो, ज्योग्राफी पढ़ाते हो और चीजें पढ़ाते हो, तो बहुत बहुत अच्छे परिणाम आ सकते हैं। क्यों आएंगे अच्छे परिणाम? आप इस सबको पढ़ रहे हो ना, आपकी हिम्मत नहीं है कि आप कोई इलीगल काम करो। मेरी समझ में नहीं आती कई बार, जैसे बैंक्स वालों ने और लोगों ने नेगेटिव प्रोफाइल में एडवोकेट्स को डाल रखा है। जो एडवोकेट है ना, एडवोकेट का मतलब वो जिसने लॉ पढ़ी हुई है। अभी क्या है कि हमारा एडवोकेट, हमारा जो लॉ का सिस्टम खराब है। क्या है कि हम आए और जी मेरे को तो डिग्री चाहिए। अच्छा, इतनी सारे इंस्टीट्यूशंस को दे दिए आपने, तो वो डिग्री देने का काम कर रहे हैं। डिग्री देते ही वो क्या करता है, कोर्ट में जाता है, काला कोट खरीद लेता है 500 रुपए का, और 500 रुपए का पैंट और 100 रुपए का बैंड लगा के आ जाता है। अब वो उल्टा सीधा कुछ भी करता है, उसे डराता है, धमकाता है। लेकिन जो रीजनेबल एडवोकेट है, इंटेलिजेंट एडवोकेट है, वो कोई गलती करता ही नहीं। उसे तो सबसे ज्यादा घबराहट होती है, वो कभी कोई किसी की किस्त विस्त बाउंस नहीं होने देगा। वो सबसे ज्यादा फेयर ही वो व्यक्ति है समाज का। समाज का फेयर व्यक्ति कौन है? एडवोकेट ही है। और ब्रिटेन में ब्रिटेन में इसे रॉयल प्रोफेशन के नाम से जाने जाते थे। अभी लोग सामान्य तौर पर लोग अच्छा वकील है घबराने लग गए, जबकि वकील सबसे समझदार व्यक्ति, लॉ का वायलेशन न करने वाला व्यक्ति वो व्यक्ति है। तो लॉ पढ़ा दी जाए ना सबको तो अपराध की संख्या एक झटके में आधी हो जाएगी। तो आधे हो जाएंगे तो इतनी पुलिस और ये सब चीजों की जरूरत ही नहीं पड़ेगी। आज जैसे आज आप पढ़ रहे हो बहुत अच्छे से, जब तक मजिस्ट्रेट बनोगे तब तक आप बिल्कुल रम जाओगे। अभी तो आज स्थिति ये है, जब ये कोई फाइल दे दी जाए ना आपको पकड़ के, कहीं की भी कोई केस चल रहा है, तो आप फाइल में से बता नहीं सकते कि मामला क्या है, हमें क्या करना है। घर वाले दे देते हैं, अच्छा जज की तैयारी कर रहा है, ले इसमें बता तो क्या होगा, बोले सर <laughs> तो ये, लेकिन ये गारंटी है, आप मेरे पास लंबे समय तक पढ़ रहे हो ना, तो मैं आपको उसमें इतना पारंगत कर दूंगा कि हाँ दे दी फाइल, थोड़ी देर बाद सर ये मामला है और इसमें ये संभावना है, आप मुझे बता दोगे। मैं अपने सारे विद्यार्थियों को करता हूँ इस लेवल का। मान लो वो जज नहीं बना तो 5 लाख रुपए महीने कमाने वाला एडवोकेट बन जाएगा, 5 लाख रुपए महीना कमाने वाला एडवोकेट। लेकिन बनेगा तभी जब ये यहाँ होगी, ये कभी भी नहीं बन सकता। वो शुरुआत करने, सब हम अप्रेंटिस कर रहे हैं, हम कोर्ट में जा रहे हैं, हम Moot Court कर रहे हैं, उससे नहीं होगा ये। अल्टीमेटली क्या है, सर्विस सेक्टर्स काम करना आना चाहिए, और काम करना आना चाहिए कैसे, प्रैक्टिस वाला जो काम है ना वो तो थोड़ा सा इतना सा है, इससे पीछे जुड़ा हुआ है ना जो लिखा हुआ है, लॉ लिखा हुआ है, वो इतना बड़ा है, वो आपको नहीं आता। आप उसमें एक्सपर्ट हो जाओ तो 5 लाख रुपए महीने के आदमी आप बन जाते हो भाई, जज बन जाते हो, लाख 1.5 लाख रुपए के आदमी बन जाते हो, लेकिन वकील बनते हो तो 5 लाख रुपए महीने। लेकिन ऐसे नहीं, बिना इसकी तैयारी, इसी लेवल का वकील आज इंटरव्यू से वापस आया हुआ स्टूडेंट है ना, और वो प्रैक्टिस में उतर जाए, लेकिन वो मेहनती भी हो। वहां ऐसा नहीं होता कि मेहनत नहीं करनी, वहां भी मेहनत करनी पड़ेगी आपको, थोड़ी सी क्लाइंट्स को कैसे डील करने होते हैं। और सर्विस सेक्टर है, शानदार सर्विस आप करते हो ना, फोन किया आपने कि एक पिज्जा दे जाना, तो ऐड आ रहा है, ठंडा होने से पहले पहले आपको गरम गरम पिज्जा मिल जाएगा, ऐसी सर्विस। वकील क्या है, अरे आपको चिंता मत करो, मैं ये करा दूंगा, जिता दूंगा, सब कुछ कहे बोलेगा। और जैसे फीस आई, अरे यार बाद में फोन करना, तुम कभी भी फोन कर देते हो।
ऐसे नहीं होता, ऐसे आप वो नहीं होगी, आप बड़े वकील नहीं बन सकते कभी भी, शानदार वकील नहीं बन सकते कभी भी। क्लाइंट आपके लिए देवता है, आप उसके एजेंट हैं, क्लाइंट के एजेंट हैं। आप कहते जरूर हो कि हमारा क्लाइंट हमारा क्लाइंट, आप उसके एजेंट हो, तो शानदार काम कर रहे हो तो आपके लिए वो समस्या है ही नहीं। फिर जब ऐसे करते हो ना लाइन लगा के लोग आएंगे, अरे यार उनके पास जाना, वो अपने सर्विस में सही है, माउथ पब्लिसिटी से लोग आएंगे। इसमें ऐड तो लगा ही नहीं सकते ना एडवोकेसी में आप। और वैसे ही अच्छी पढ़ाई नहीं कर रखी है तो फिर आप 15-20 हजार, 30 हजार, 40 हजार के आदमी रह जाओगे, जो कहीं कहीं नौकरी करोगे वो चूसेगा। और बात बता दूं, सबसे सरल कंपटीशन यही है। टीचर जो थर्ड ग्रेड टीचर है ना, वही आपसे ज्यादा मेहनत करता है, और वो थर्ड ग्रेड टीचर बनता है। और कहाँ मजिस्ट्रेट, मजिस्ट्रेट का सैलरी स्ट्रक्चर IAS से भी ज्यादा है, सुविधाएं IAS से भी ज्यादा है। सबसे सरल एग्जाम इस समय सोसाइटी का यही है, सबसे कम सिलेबस का यही है। और मैं तो चूंकि सिविल सर्विसेज वगैरह ये दिया हुआ है तो मुझे तो पता है, उसमें इतना पढ़ना पड़ता है, उसमें इतना ही पढ़ना पड़ता है। सबसे सरल ही है। जिसने कभी 300 दिन दे दी है ना इस एग्जाम में पूरी जान लगा के 300 दिन, वो बैक नहीं हो सकता। इसमें है ही नहीं कंपटीशन। मैं मतलब ये जो आप लोगों को कभी कभी कहता रहता हूँ जानबूझ के कि नहीं नहीं आपको बहुत पढ़ना चाहिए, ऐसा करना चाहिए, वो बात ठीक है, लेकिन ये सच्चाई ये है कि इसमें कंपटीशन है ही नहीं उस लेवल का। अभी जो बच्चे पढ़ते हैं ना IIT और नीट, वो आपसे ज्यादा मेहनत कर रहे होते हैं। वो तो सिर्फ किसके लिए, एंट्रेंस एग्जाम के लिए कर रहे हैं, आपको तो नौकरी मिलेगी, ठीक है ना। 17-18 एक्ट्स हैं, उनमें एक्सपर्ट जरूरी है, उनमें पारंगत होना जरूरी है। ऐसे नहीं एक स्थिति आ जाए कभी भी कोई से एक्ट्स के बारे में कुछ भी कहीं से भी चर्चा कर लो, ये स्थिति आ जाती है, बहुत आसानी से आ जाती है, बहुत आसानी से। नेक्स्ट, ये पढ़ लिया क्या आपने? 87, 88, 89 पढ़ो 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 जल्दी पढ़ो। मैं तब तक चैप्टर चेंज करता हूँ, आप लोग उसे पढ़ो, मैं चैप्टर चेंज करता हूँ।